सब्सक्राइब कीजिए यहिंदी उर्दू शैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए यहिंदी उर्दू शैनल से अब सबसेतरी वागो सब्सक्राइब है तो सबसे फिले आपको क्या करना है टाक्स मेंने वाल को प्लोस करना है तो क्लोस करने के पाद दोस्तों आपको पिश्को फिर से रियोपन करके देखना रहा है यह रहा है कि रखने तरीके से आप अपका टास Mine नहीं ओर तो ctrl r plus delete button जो है दोस्तों press कीजे और यहां से आप अपना task manager select किजे यहां से open हो जाएगा तो इससे भी अगर आपको task manager open नहीं हो रहा है दोस्तों next step follow किजे तो windows की hold कीजे और r press कीजे और यहां पर आपको type करना है दोस्तों jp edit dot mhc type करने किजिए इंटरीट करने कद पर दूस्तनों इस तरह का इंटरफेस जिखाए देगा और यहाइस कहा पर आपको फाइंड ओड करना है यूजर कॉंसिएशन तो जैसे उसको एकस्टाइंड कीजिए और एदि मीनिस्ट्रेटर टेंबलेट को को extend कीजिए और यहां पे आप देख सकते हैं दूस्तों system को extend कीजिए दूस्तों system में आपको find out करना है control plus alt plus delete option उसपे click कीजिए दूस्तों और right panel में आप यहां पे देख सकते है remove डाक्स पर इस पर double click कीजिए दूस्तों और हाप क्या करना है not configured तो उसको select करना apply फिक करना और और ओके पिक करना इसके बाद दोस्तों एक मरदा वहाँ परना PC restart किजिए restart करने कबाद देखिए आपका problem साल हुआ या नहीं इनकेस अगर आप फिर भी same problem face कर रहे हैं तो next step follow कीजिए windows की press कीजिए और windows powershell type कीजिए दोस्तों इस पर right click कीजिए और run as administrator में इसको open कीजिए open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ command copy और paste करना यह जो भी command होने के बाद दोस्ते windows powershell को close करना है close करने के बाद दोस्तों windows की hold कीजिए और e-press कीजिए आपका जो इस पीसे open हो जाएगा और view में जाए यहाँ पर आप देख सकते है hidden items तो just उसको check कीजिए दोस्तों चैक करने करने क्वाद आप अपने C drive open कीजिए simple से इस तरीके से और user का 및 उसको open कीजिए open को जो आपका जो PC का नेम है दुस्तों उसको open कीजिए और यहा पर आपको find out करना है डेडा उसको open कीजिए और यहाँ प्रयां यहाँपा देख सकते हैं local उसको open कीजिए open पर देख सकते हैं तो यह फोल्डर को डिलीट करना है फिर से एक मरतबा अपना PC restart किजिए रिस्टार्ट करने बाद देखिए आपको प्रॉब्लम सॉल हुआ है याने इनकेस प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो next step प्रॉब्लम फेस्ट करने के बाद इंटरीट करने के बाद वेट किजिए इसका प्रॉब्लम फेस्ट करने को मिल रहा है तो फैनल और लास्ट सेलुशन यह है दोस्तों यहां से आपको अप्डेट करना यह है दोस्तों इसका फैनल सलुशन ज्यादा कुछ है ने दोस्तों इस वीडियो में बताने के लिए इस स्टेप के मदद से ताइस बार का जो नौट रिस्पोंडिंग एरर है उसको फिक्स कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो पसंद न जब थाइस । कर दोस्तों कर दोस्तों